हेलो बच्चों, आज के क्लास में हम लोग अर्हेनियस इक्वेशन जो पिछले वीडियो में पढ़े थे उससे रिलेटेड हम लोग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को करेंगे। तो आप लोग को पिछले वीडियो में ही बता दिया गया था कि इस वीडियो को देखने से पहले अर्हेनियस इक्वेशन का एक एक डिटेल, एक एक एक्सप्रेशन, एक एक फॉर्मूला अपने माइंड में बिल्कुल सेट कर लीजिए, तब क्वेश्चन को समझने में क्या होगा, आसानी होगा। तो चलते हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का क्लास पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन हम लोग का क्या है, गौर से देखिए। The rate constant, activation energy and frequency factor of a chemical reaction at 25 degree Celsius are. तो ये कुछ डाटा दे दिया, ये डाटा हम लोग का रेट कांस्टेंट का है, ये डाटा एक्टिवेशन एनर्जी का है और ये डाटा हम लोग का फ्रीक्वेंसी फैक्टर का है एट 25 डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ पर डाटा को लिखा जाए एट 25 डिग्री सेल्सियस, 25 डिग्री सेल्सियस पर रेट कांस्टेंट, एक्टिवेशन एनर्जी और फ्रीक्वेंसी फैक्टर का डाटा कितना दिया, तो रेट कांस्टेंट का डाटा कितना है, तो three into ten to the power minus four second inverse. Activation energy one zero four point four kilo joule per mole और फ्रीक्वेंसी फैक्टर का data six into ten to power fourteen second inverse. तो क्वेश्चन का डाटा मैंने इधर लिख दिया। किसी केमिकल रिएक्शन के लिए 25 डिग्री सेल्सियस पर रेट कांस्टेंट, एक्टिवेशन एनर्जी और फ्रीक्वेंसी फैक्टर का डाटा दे दिया। अब निकालना क्या है, पढ़िए। The value of K at T tends to infinity, तो जब टेम्परेचर इनफाइनाइट होगा तब रेट कांस्टेंट का वैल्यू क्या होगा, तो याद कीजिए as T tends to infinity, जब टेम्परेचर इनफाइनाइट की ओर अप्रोच करेगा तब then के किधर की ओर अप्रोच करेगा, then K tends to A. तो जब टेम्परेचर इनफाइनाइट की ओर अप्रोच करेगा, के ए की ओर अप्रोच करेगा, तो देयरफॉर हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा, at T tends to infinity K A की ओर अप्रोच करेगा, के ए की ओर, और ए का वैल्यू कितना है, तो सिक्स इंटू टेन की पावर फोर्टीन सेकेंड इनवर्स। तो इनफाइनाइट टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट का वैल्यू इतने के बराबर। देखिए कौन सा आंसर मैच कर रहा है हम लोग का, बी ऑप्शन। हम लोग अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन पर, आप लोग इसका सॉल्यूशन उतार लीजिए।
हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन में क्या डाटा दिया हुआ है, क्या हम लोगों को निकालना है। बोला क्या जा रहा है, first order reaction is 50% completed. A first order reaction is 50% completed in 20 minute at 27 degree Celsius. तो ये बताइए 50% कंप्लीट हो गया, मतलब हाफ लाइफ का डाटा दिया। तो किसी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का 27 डिग्री सेल्सियस पर हाफ लाइफ कितना है, तो 20 मिनट का है। तो डाटा लिखें, T one temperature 27 degree Celsius, kelvin में कर दे तो 300 केल्विन। इस टेम्परेचर पर T half, T half one कर देते हैं, वो कितना दिया हम लोग का, 20 मिनट का दिया। तो फर्स्ट ऑर्डर का रिएक्शन था 27 डिग्री सेल्सियस 300 केल्विन पर, उसका हाफ लाइफ 50% कंप्लीट होने का टाइम कितना है, तो 20 मिनट का है। आगे पढ़े, and in 5 minute at 47 degree Celsius, तो इन 5 मिनट एट 47 डिग्री सेल्सियस, तो 50% कंप्लीट 5 मिनट में हो रहा है 47 डिग्री सेल्सियस पर, मतलब 47 डिग्री सेल्सियस पर 50% कंप्लीट होने का टाइम हाफ लाइफ कितना है, तो 5 मिनट है। तो T two forty seven degree Celsius, इसको केल्विन में कन्वर्ट कीजिए 320 केल्विन, और इस टेम्परेचर पर half life T half two, T half two कितना दिया हम लोग का, 5 मिनट का दे रहा है। ये दो डाटा दे दिया हम लोग का। अब निकालना क्या है, the energy of activation of the reaction, उस रिएक्शन का एक्टिवेशन एनर्जी निकालना है। तो हम लोग अपने फॉर्मूला को याद करें, log T half one divided by T half two equal to क्या था formula, E A upon two point three zero three R, one upon T one minus one upon T two. इसी फॉर्मूला का यूज कर कर हम लोग क्या निकालेंगे, एक्टिवेशन एनर्जी। अब आइए कैलकुलेशन पार्ट पर, यहां से खुद देखिए लॉग ये टी हाफ वन कितना 20 मिनट का, टी हाफ टू कितना हम लोग का 5 मिनट का, तो इनका रेशियो ले लेंगे तो कितना आएगा, 4 आएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड में कितना आ गया हम लोग का, लॉग फोर, लॉग फोर। अब यहाँ हम लोग क्वेश्चन में देखें तो जितने भी आंसर हैं सब किलो जूल पर मोल में है, तो आर का डाटा जूल में लीजिए। तो E A divided by two point three zero three चलिए लास्ट में हम लोग सॉल्व करेंगे आर, यहाँ सॉल्व कर लें, क्या आ जाएगा हम लोग का T two minus T one divided by T one into T two. Left hand side की बात करें तो लॉग फोर हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, लॉग फोर टू का स्क्वायर, टू कहाँ चला जाएगा बाहर, टू हम लोग बाहर कर देते हैं। अब लॉग टू याद कीजिए, लॉग टू कितना होता है तो पॉइंट थ्री होता है, तो log two point three, point three into two कितना हो जाएगा हम लोग का पॉइंट सिक्स, तो ये आ गया हम लोग का पॉइंट सिक्स। आप लोग पूरा इतना उतारिए, इधर मैं पूरा मिटाता हूं, पहले उतार लीजिए। तो अब हम लोग आते हैं एक्टिवेशन एनर्जी पर। एक्टिवेशन एनर्जी हम लोग का कितना आएगा, आप लोग पूरा उतार लीजिए, जब भी जरूरत पड़ेगा मैं इधर मिटा दूंगा क्वेश्चन बनाते बनाते। तो इस एक्सप्रेशन पर ध्यान दें और यहां से ई ए लिखें, तो E A equal to activation energy कितना हो जाएगा हम लोग का, पॉइंट न्यूमरेटर में चलें, point six into two point three zero three R, और ये टी वन टी टू ऊपर में चला जाएगा, T one into T two divided by T two minus T one. अब मैं डाटा को रख रहा हूं, अब मैं डाटा रख रहा हूं, डाटा पर ध्यान दीजिए। Activation energy point six into two point three zero three, R का वैल्यू जूल में कितना होता है eight point three one four joule, लेकिन हमें आंसर किलो जूल में चाहिए, तो into ten to power minus three into T one और टी टू, तो टी वन और टी टू का डाटा पर ध्यान दें, T one three hundred, T two three twenty, तो ये three hundred into three twenty divided by T two minus T one, तो T two minus T one कितना आएगा ट्वेंटी। ये आंसर हम लोग का है किलो जूल पर मोल में। इसको सॉल्व कीजिए, सॉल्व करने के बाद जो एक्टिवेशन एनर्जी का फाइनल आंसर आएगा वो 55.14 किलो जूल पर मोल। तो यही हम लोग का फाइनल आंसर है। आंसर देखिए ए बी सी डी में से कौन सा आंसर मैच कर रहा है, तो बी आंसर। तो आप लोग इसको पूरा उतारिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन को समझिए। For first order reaction at 27 degree Celsius, तो कोई फर्स्ट ऑर्डर का रिएक्शन है 27 डिग्री सेल्सियस, मतलब कितने टेम्परेचर पर, तो 300 केल्विन के टेम्परेचर पर।
तो for a first order reaction at 27 degree Celsius if 3.8 into ten की पावर माइनस सिक्सटीन परसेंट, ध्यान में रखिएगा डाटा परसेंटेज में है, तो इतने percent of reactant molecules exist in activated state. तो 300 केल्विन पर 3.8 इंटू टेन की power minus sixteen percent reactant molecules activated state में है। तो percent of molecules, percent of molecules in activated state, activated state में कितने परसेंट मॉलिक्यूल्स हैं? तो 3.8 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्सटीन परसेंट, इतने परसेंट मॉलिक्यूल्स एक्टिवेटेड स्टेट में है। तो हमें निकालना क्या है? ई ए ऑफ द रिएक्शन, उस रिएक्शन का क्या निकालना है? एक्टिवेशन एनर्जी निकालना है। क्वेश्चन का डाटा इधर दिया हुआ है, डाटा को समझिए कैसे निकालेंगे उसको समझिए। तो कोई फर्स्ट ऑर्डर का रिएक्शन है 300 केल्विन के टेम्परेचर पर, इतने परसेंट जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स हैं वो एक्टिवेटेड स्टेट में है। तो सबसे पहले हम ये बताइए, हमें निकालना है fraction of molecules in activated state, fraction of molecules in activated state, fraction of molecules in activated state. तो फ्रैक्शन कैसे निकालेंगे? ये जो परसेंटेज का डाटा दिया हुआ है इसको 100 से डिवाइड कर देंगे, तो 3.8 इंटू टेन की power minus sixteen divided by hundred, ये क्या मिलेगा? फ्रैक्शन मिलेगा हम लोग का। तो जब इसको 100 से डिवाइड करेंगे तो फाइनल आंसर कितना आएगा? डिवाइड कीजिए 10 की power minus sixteen divided by hundred कितना होगा? 10 की पावर माइनस एटीन। तो इसको लिखा जाए तो ये 3.8 इंटू टेन की पावर माइनस एटीन। तो fraction of molecules in activated state, activated state में जो फ्रैक्शन है कितने मॉलिक्यूल्स, तो 3.8 इंटू टेन की पावर माइनस एटीन। अब ये याद कीजिए ये किसके बराबर होता है, तो ये होता है ई की power minus E A upon R T. तो पहले इतना पूरा उतारिए, पूरा उतार लीजिएगा क्वेश्चन से लेकर सॉल्यूशन तक, जब भी जरूरत पड़ेगा मैं इधर भी मिटा दूंगा, तो आप लोग पहले पूरा बोर्ड उतार लीजिए।
चलते हैं, अब हम लोग आगे आते हैं। तो fraction of molecules in activated state वो किसके बराबर होता है, तो ई की power minus E A upon R T. और क्वेश्चन में ध्यान में रखिएगा लॉग 3.8 का डाटा दिया हुआ है क्वेश्चन में हम लोगों को। तो हम लोग सोल्व करते हैं, ये ई की power minus E A upon R T equal to कितना, तो 3.8 इंटू टेन की पावर माइनस एटीन हो गया। दोनों तरफ लॉग ले लें, बेस ई का रखें, दोनों तरफ लॉग ले बेस ई का रखें, तो left hand side minus E A upon क्या हो जाएगा, आर टी हो जाएगा। यहाँ चलें, लॉग बेस ई का रखें 3.8 इंटू टेन की power minus eighteen, right hand side में डिटेल से कर दे रहा हूं, तो minus E A upon R T, base E से 10 का चेंज कर दें, कितना आ जाएगा 2.303 लॉग 3.8 इंटू टेन की पावर माइनस एटीन। चलिए फर्दर हम लोग सोल्व करें तो minus E A upon R T equal to 2.303, bracket में आ जाए, इसको तोड़ें, इसको तोड़ें तो अगर इसे हम लोग तोड़ेंगे तो लॉग 3.8 प्लस लॉग 10 की पावर कितना, माइनस एटीन। अब जरा ये बताइए लॉग 10 की पावर माइनस एटीन ये कितना आएगा, ये माइनस एटीन हो जाएगा। तो इसको सोल्व करता हूं मैं, ये आ जाएगा हम लोग का माइनस एटीन, ये हम लोग का कितना हो जाएगा माइनस एटीन। और क्वेश्चन में 3.8 का डाटा हम लोग का दिया हुआ है, 3.8 का डाटा दिया हुआ है, लॉग 3.8 कितना 0.58। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, आप लोग ध्यान से देखिएगा, ये हो गया हम लोग का 0.58। अब इधर वाला पार्ट मैं मिटा दे रहा हूँ, आप लोग इसको उतार चुके होंगे, नहीं उतारे हैं, लास्ट मौका है, उतार लीजिए। अब माइनस साइन को राइट में शिफ्ट कर दें, आरटी को भी राइट में शिफ्ट कर दें, तो एक्टिवेशन एनर्जी हम लोग का कितना आ जाएगा, तो 2.303 माइनस को राइट में शिफ्ट कीजिए, 18 में इसको सब्सट्रैक्ट कीजिए, कितना आएगा हम लोग का 17 पॉइंट, बोलिए 17 पॉइंट कितना 42, और माइनस को इधर लेकर आ गए थे तो माइनस से किस में चला गया, ये प्लस में, इन टू कितना हो गया हम लोग का आर टी। अब हम लोग डाटा पर चले, याद रखें टेम्परेचर 300 केल्विन है।
तो हम लोग का एक्टिवेशन एनर्जी, हम लोग का एक्टिवेशन एनर्जी कितना निकल कर आ जाएगा, तो E A equal to two point three zero three into seventeen point four two into eight point three one four. ये आया जूल में, लेकिन हमें आंसर चाहिए किलो जूल में। तो eight point three one four into ten की पावर माइनस थ्री। टेम्परेचर हम लोग का कितना, 300। ये सॉल्व कीजिए, ये आंसर किस में जाएगा, किलो जूल पर मोल में। तो ये सॉल्व करने के बाद जो फाइनल आंसर आएगा वो 100 किलो जूल पर मोल। तो बोलिए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का, C option, answer is C. हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को समझिए क्या बोला जा रहा है। In a reaction carried out at 400 kelvin, तो कोई रिएक्शन 400 केल्विन पर किया जा रहा है, तो सबसे पहला डाटा तो टेम्परेचर का लिखिए। रिएक्शन हम लोग का 400 केल्विन पर किया जा रहा है। अब आगे क्या बोला जा रहा है समझिए, point zero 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 one percent of the total number of collisions are effective. तो टोटल नंबर ऑफ कॉल्यूजन्स का इतना परसेंट क्या है, इफेक्टिव कॉल्यूजन्स है। तो परसेंट ऑफ इफेक्टिव कॉल्यूजन्स दिया, percent of effective, percent of effective collision वो हम लोग का कितना दे रहा है, तो percent of effective collision point zero zero one percent दे रहा है। तो डाटा पर ध्यान दीजिए, कोई रिएक्शन 400 केल्विन पर किया जा रहा है, इस टेम्परेचर पर इतना परसेंट कॉलिजन क्या है, तो इफेक्टिव है। आगे बोला क्या जा रहा है, ई ऑफ द रिएक्शन, हमें उस रिएक्शन का एक्टिवेशन एनर्जी निकालना है, लेकिन आंसर किलो कैलोरी पर मोल में देना है। तो डाटा बिल्कुल क्लियर, ये टेम्परेचर का डाटा, ये परसेंट ऑफ इफेक्टिव कॉलिजन का डाटा, हमें एक्टिवेशन एनर्जी निकालना है। पिछले क्वेश्चन में जैसे किए थे, परसेंटेज को 100 से डिवाइड कर देंगे, क्या मिल जाएगा, फ्रैक्शन मिल जाएगा। तो fraction of effective number of collision, fraction of effective, fraction of effective Number of collision, fraction of effective number of collision, percent को 100 से डिवाइड कीजिए। ये 10 की पावर कितना है, 10 की पावर माइनस फोर, ये 10 की पावर माइनस फोर, हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे कितना आ जाएगा, 10 की पावर माइनस सिक्स। तो fraction of effective number of collision 10 की पावर माइनस सिक्स। और याद कीजिए fraction of effective number of collisions किसके बराबर, तो ई की power minus E A upon R T. अब इसी को सोल्व करना है और हमें एक्टिवेशन एनर्जी निकालना है। तो आप लोग पहले पूरा उतार लीजिए, जब मुझे जरूरत होगा मैं इधर का भी मिटा दूंगा। तो सबसे पहले तो आप लोग पूरा उतार लीजिए। चलिए अब मिटाया जाए। आप लोग उधर का भी उतार के रेडी रहिएगा, जैसे सॉल्यूशन बनाते समय जरूरत होगा मैं उधर का भी बोर्ड मिटा दूंगा। तो हम लोग का आया ई की power minus E A upon R T, ये कितने के बराबर, टेन की पावर माइनस सिक्स। दोनों तरफ लॉग ले बेस ई का रखें तो minus E A upon R T, base E का रखें इक्वल टू एल एन टेन की पावर माइनस सिक्स। ये बेस ई का है, अगर बेस टेन में चेंज कर देंगे तो कितना हो जाएगा हम लोग का, तो बेस टेन में चेंज करेंगे two point three zero three log ten की पावर माइनस सिक्स। अब ये लॉग टेन की power minus six, minus six बाहर चला जाएगा तो लॉग टेन कितना होता है वन, तो हम लोग का आंसर क्या आएगा, minus E A upon R T equal to minus two point three zero three into six into log ten, और लॉग टेन तो वन के बराबर, तो ये हम लोग का कितना आ गया, वन आ गया। Minus minus sign cancel out, तो ये माइनस को हटा दीजिए, माइनस साइन कैंसल आउट हो गया। अब एक्टिवेशन एनर्जी ई ए बराबर two point three zero three into six into R T, R का वैल्यू रखिए, आंसर देना है किलो कैलोरी में, तो मैं यहाँ पर डाटा दे रहा हूँ, आर का वैल्यू टू कैलोरी पर मोल केल्विन होता है, तो कैलोरी में आर का वैल्यू टू कैलोरी है, किलो कैलोरी में करेंगे तो टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। तो आर टी को राइट में शिफ्ट कीजिए, आर बराबर कितना, two into ten to power minus three into temperature, temperature का डाटा यहाँ पर देखिए कितना दिया हुआ है, फोर हंड्रेड। ये आर ये किलो कैलोरी में है तो हम लोग का आंसर किलो कैलोरी पर मोल में आएगा, किलो कैलोरी पर मोल, ये हम लोग का किलो कैलोरी पर मोल में आंसर है। तो एक्टिवेशन एनर्जी इसको कैलकुलेट कीजिए, कैलकुलेट करने के बाद जो आंसर आएगा वो आंसर मैं दे रहा हूँ eleven point zero five kilo calorie per mole, यही हम लोग का आंसर है। कौन सा ऑप्शन मैच करेगा, ऑप्शन देखिए तो हम लोग का डी ऑप्शन मैच करेगा।
चलिए पूरा सॉल्यूशन आप लोग उतार लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन थोड़ा ध्यान दीजिएगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट और ये क्वेश्चन बाकी क्वेश्चन से टफ है। तो ये जो अभी हम लोग क्वेश्चन करने जा रहे हैं ये आसान क्वेश्चन नहीं है, ये टफ क्वेश्चन है। तो इसमें क्या करना है हम लोगों को, तो सबसे पहले तो क्वेश्चन आप लोगों को मैं समझा देता हूं कि क्वेश्चन में क्या इंफॉर्मेशन दिया गया है। क्वेश्चन को समझने के बाद वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन पर ईमानदारी से अपना अटेम्प्ट लीजिए इस क्वेश्चन को बनाने के लिए। तो एक टफ क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर करने जा रहे हैं। क्वेश्चन के सॉल्यूशन को समझने के लिए भी माइंड को कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा। तो जब इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं बताऊंगा, माइंड को कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा, कहीं भी अपना ध्यान भटकाइएगा नहीं। तो पहले क्वेश्चन को समझिए, उसके बाद वीडियो को पॉज कर कर इस क्वेश्चन को खुद से बनाइएगा, नहीं बनेगा तो फिर सॉल्यूशन को देखिएगा। तो हम लोग आते हैं सॉल्यूशन पर, क्वेश्चन को समझिए। ये फर्स्ट ऑर्डर पैरेलल रिएक्शन हम लोग का दिया हुआ है। फर्स्ट ऑर्डर पैरेलल रिएक्शन तो लिखा जाए, ये फर्स्ट ऑर्डर का पैरेलल रिएक्शन हम लोग का ए से क्या है बी, और ए से क्या बन रहा है सी बन रहा है। क्वेश्चन में बोला क्या जा रहा है, ये जो अभी रिएक्शन है वो 300 केल्विन के टेम्परेचर पर है। तो डाटा यहाँ पर हम लोग लिख लें, T one equal to three hundred kelvin. ये ए से बी का रेट कांस्टेंट के वन बताया, ए से सी का रेट कांस्टेंट के टू बताया है, और यहाँ पर कुछ डाटा दे दिया है। के वन का डाटा 8 मिनट इनवर्स, के टू का डाटा 2 मिनट इनवर्स। तो के वन का जो डाटा है वो 8 मिनट इनवर्स है और के टू का डाटा हम लोग का 2 मिनट इनवर्स है। पहले क्वेश्चन को अच्छे से समझ लीजिए। तो फर्स्ट ऑर्डर पैरेलल रिएक्शन 300 केल्विन पर हो रहा है, के वन के टू का डाटा दे दिया, एक्टिवेशन एनर्जी का भी डाटा दिया है। If E A for the formation of B and C, B and C के फॉर्मेशन का एक्टिवेशन एनर्जी 20 एंड 28.314 किलोजूल पर मोल। तो बी के फॉर्मेशन का एक्टिवेशन एनर्जी उसको हम लोग ई वन से रिप्रेजेंट कर देते हैं, सी के फॉर्मेशन का एक्टिवेशन एनर्जी उसको ई टू से रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो हम लोग का ई वन का डाटा दे दिया है कितना, 20 किलोजूल पर मोल, और ई टू का भी डाटा दिया हुआ है कितना, तो 28.314 किलोजूल पर मोल। अब पूछा क्या जा रहा है कि ये रिएक्शन किस टेम्परेचर पर करें कि बी और सी जो हमें प्राप्त हो वो किस मोल रेशियो में, तो 2 और 1 के मोल रेशियो में। तो सबसे पहले समझिए यहाँ पर, अभी क्वेश्चन हम लोग बाद में पढ़ेंगे, पहले क्वेश्चन को समझिए।
भाई हम लोग फर्स्ट ऑर्डर पैरेलल रिएक्शन में पढ़े थे, बी और सी के कॉन्सेंट्रेशन का रेशियो जरा याद कीजिए। बी और सी के कॉन्सेंट्रेशन का रेशियो, बी का कोएफिशिएंट बी के रेट कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो के वन आ जाएगा न्यूमरेटर में, नीचे में डिनोमिनेटर में सी है तो सी का कोएफिशिएंट वन, सी के रेट कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे के टू आ जाएगा। अभी हम लोग देखें 300 केल्विन पर बात करें तो 300 केल्विन पर के वन और के टू का डाटा कितना है, 8 और 2 का, तो ये eight by two equal to कितना, 4। मतलब अगर इस रिएक्शन को 300 केल्विन पर करेंगे, इस टेम्परेचर पर करेंगे तो बी और सी जो हमें प्राप्त होगा किस मोल रेशियो में, 4 और 1 के मोल रेशियो में। याद कीजिए रिएक्शन स्टार्ट होने के किसी भी समय के बाद बी और सी के कॉन्सेंट्रेशन का रेशियो या मोल का रेशियो हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो ये रिएक्शन 300 केल्विन पर करेंगे तो बी और सी 4 और 1 के मोल रेशियो में बनेगा। हमें वही पता करना है कि ये रिएक्शन किस टेम्परेचर पर किया जाए कि बी और सी का मोल का रेशियो कितने का हो, तो 2 और 1 का हो। अब क्वेश्चन को मैं पढ़ता हूं, क्वेश्चन को पढ़ते हैं। For a first order parallel reaction, ये दिया हुआ है first order parallel reaction, K1 and K2 are 8 minute inverse and 2 minute inverse at 300 Kelvin. तो ये first order parallel reaction 300 kelvin पर K1 और ये K2 का डाटा दे दिया। अब आगे के डाटा पर आइए। If activation energy EA for formation of B and C are 20 and 28.314 kilojoule per mole, तो B और C के फॉर्मेशन का एक्टिवेशन एनर्जी, B का लिख दिए E1, C के फॉर्मेशन का एक्टिवेशन एनर्जी E2, ये दोनों डाटा दे दिया है E1 और E2 का। तो हमें निकालना क्या है, find the temperature at which, किस टेम्परेचर पर B and C will be obtained in molar ratio of two is to one. तो किस टेम्परेचर पर बी और सी जो ऑब्टेन होंगे, प्राप्त होंगे 2 और 1 के मोल रेशियो में। अभी हम लोग समझ चुके हैं कि अभी बी और सी जो मिलेगा वो किस रेशियो में, तो 4 और 1 के मोल रेशियो में। हमें वो टेम्परेचर पता करना है जिस टेम्परेचर पर बी और सी 2 और 1 के मोल रेशियो में मिलेंगे। तो फिर से इस रिएक्शन को लिखा जाए, ए, ए से हम लोग का क्या बन रहा है, बी बन रहा है, और ए से क्या बन रहा है, सी बन रहा है। अब बोला जा रहा है ये reaction T equal to T two temperature पर हो रहा है, यही हम लोग को पता करना है। ये रिएक्शन किस टेम्परेचर पर हो कि बी और सी का मोल का रेशियो 2 और 1 का हो। तो ध्यान दीजिए, हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए क्या एज्यूम कर रहे हैं, तो एक्टिवेशन एनर्जी और फ्रीक्वेंसी फैक्टर ए और ई ए को टेम्परेचर इंडिपेंडेंट एज्यूम कर रहे हैं। तो A and E A are temperature independent numerical solve करने के लिए, लेकिन टेम्परेचर चेंज करेंगे रेट कांस्टेंट का वैल्यू क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। 300 केल्विन पर रेट कांस्टेंट के वन, तो यहाँ टी टू टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट के वन डैश कर देते हैं। 300 केल्विन पर ए से सी का rate constant K two, T two temperature पर वो रेट कांस्टेंट के टू डैश कर दे रहे हैं, लेकिन एक्टिवेशन एनर्जी तो कांस्टेंट हम लोग एज्यूम कर रहे हैं, तो इसका एक्टिवेशन एनर्जी ई वन और ये एक्टिवेशन एनर्जी ई टू ही है। अब बताइए बी और सी जो हमें बनना है किस मोल रेशियो में, दो और एक के मोल रेशियो में, और ये जो बी और सी का जो रेशियो आएगा कॉन्सेंट्रेशन का वो कितने के बराबर, तो K one dash divided by K two dash mole का रेशियो रहेगा। मतलब हमें ये पता करना है किस टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट का रेशियो दो और एक के बराबर हो जाएगा। भाई जिस टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट का रेशियो दो और एक के बराबर होगा उसी टेम्परेचर पर बी और सी का मोलर रेशियो भी कितना होगा, दो और एक के बराबर। अब क्वेश्चन आप लोग अच्छे से समझ गए हैं, इसको पूरा उतार लीजिए, यहां से लेकर यहां तक सब उतार लीजिए। क्वेश्चन थोड़ा लंबा है तो ध्यान में रखें, क्वेश्चन लंबा है, मैं बोर्ड को मिटा दूंगा, जैसे जैसे जरूरत पड़ेगा मैं इधर भी मिटा दूंगा, तो आप लोग पूरा उतार लीजिए क्वेश्चन। क्वेश्चन के साथ साथ सॉल्यूशन, और वीडियो को पॉज कर कर पहले खुद से अटेम्प्ट कीजिए क्वेश्चन बनाने का। और हम लोग क्वेश्चन को करते हैं, बड़ा कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा, ध्यान रखिएगा कहीं ध्यान भटके नहीं। हम लोग का एक फॉर्मूला था log K two divided by K one equal to E A upon two point three zero three R one upon T one minus one upon T two. ये क्वेश्चन इसी फॉर्मूला से बनेगा, लेकिन इस फॉर्मूला को समझिए। ये के वन और के टू क्या रेट कांस्टेंट दो अलग-अलग रिएक्शन के हैं या सेम रिएक्शन के हैं, पहले तो इस पर ध्यान दीजिए। तो ये के वन और के टू रेट कांस्टेंट दो अलग-अलग रिएक्शन नहीं, सेम रिएक्शन के डिफरेंट टेम्परेचर पर हैं। मान लिया जाए कोई रिएक्शन बोला जाए एक्स से वाई, तो इसी रिएक्शन का रेट कांस्टेंट टी वन temperature पर के वन है और इसी रिएक्शन का रेट कांस्टेंट टी टू temperature पर क्या है, के टू है। तो पहला पॉइंट तो ये ध्यान में रखिएगा इस फार्मूला में जो K1 और K2 है वो सेम रिएक्शन, उसी रिएक्शन का रेट कांस्टेंट दो डिफरेंट टेम्परेचर पर है। तो वन बाय वन कर कर इसको यूज कीजिए। पहले हम लोग इस फार्मूला को यूज कर रहे हैं कौन से रिएक्शन के लिए, ए से सी के लिए। ये ए से सी टी वन टेम्परेचर पर हो रहा है और वही रिएक्शन ए से सी टी टू टेम्परेचर पर हो रहा है। तो ध्यान में दीजिए, ए से सी के लिए पहले यूज कीजिए। पहले हम लोग यूज कर रहे हैं ए से सी के लिए, तो ये रिएक्शन ए से सी टी वन टेम्परेचर पर, ये रिएक्शन ए से सी टी टू टेम्परेचर पर। तो अब यहाँ पर लिखिए, तो for A to C, A से सी के लिए हम लोग यूज कर रहे हैं पहले इसे। अब इक्वल टू एक्टिवेशन एनर्जी पर आ जाइए। ए से सी के लिए एक्टिवेशन एनर्जी कितना, ई टू, ये हम लोग का हो गया E two divided by two point three zero three R, one upon T one, तो टी वन कितना थ्री हंड्रेड, डाटा रख दीजिए one by three hundred, kelvin अभी मैंने हटा दिया है, माइनस टी टू कितना, तो वो निकालना है वन बाई टी टू। अब यहाँ पर याद कीजिए ये लॉग कैसे लिखेंगे हम लोग, इस लॉग को, इसको जरा ध्यान से। टी वन टेम्परेचर का रेट कांस्टेंट नीचे में है तो 300 केल्विन का रेट कांस्टेंट नीचे में, तो 300 केल्विन पर रेट कांस्टेंट कितना है के टू, ये के टू डिनोमिनेटर में रहेगा। और टी टू टेम्परेचर का रेट कांस्टेंट ऊपर में है, टी टू टेम्परेचर का रेट कांस्टेंट कितना के टू डैश, ये कहाँ रहेगा, न्यूमरेटर में रहेगा, तो ये हो गया के टू डैश। ये हम लोग का पहला इक्वेशन आ गया, इसको मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ, इसको मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ। अब हम लोग चलते हैं फॉर ए से बी के लिए, ए से बी के लिए। अब रिएक्शन ए से बी के लिए अप्लाई कीजिए। ए से बी यही है हम लोग का, ये ए से बी इस पर अप्लाई करना है, ए से बी इस पर अप्लाई करना है। ये ए से बी 300 केल्विन टी वन टेम्परेचर पर, ये ए से बी टी टू टेम्परेचर पर फॉर्मूला अप्लाई कीजिए। ए से बी के लिए एक्टिवेशन एनर्जी पहले लिखिए कितना, तो E one divided by two point three zero three R, one upon T one, T one कितना, तो देखिए ए से बी के लिए यहाँ पर टी वन कितना है 300 kelvin minus one by T two. अब इस रिएक्शन पर आ जाइए भाई, टी वन टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट है के वन और टी टू टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट है के वन डैश, तो के वन डैश ऊपर में और के वन नीचे में, ये आ गया हम लोग का क्या लॉग, ये आया हम लोग का दूसरा इक्वेशन, सेकंड इक्वेशन आया हम लोग का। तो ये फर्स्ट इक्वेशन है, हाईलाइट कर दिया है मैंने, ये सेकंड इक्वेशन है, इसको भी हाईलाइट कर दिया है। डाटा आप लोग याद रखिएगा, डाटा को भूलना नहीं है। हाँ, सावधानी के लिए डाटा मैं इधर नीचे में लिख दे रहा हूं, K one divided by K two, ये एट बाई टू है, और K one dash divided by K two dash ये कितना है, दो है। तो न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए जो डाटा यूज में आएगा वो मैं इधर लिख रहा हूँ। तो K one by K two ये कितने के बराबर आएगा हम लोग का, फोर के बराबर। बाकी ई वन और ई टू का डाटा आप लोग याद रखिएगा। अब मैं इधर मिटा रहा हूँ, ये पूरा इधर मिटा दे रहा हूँ मैं। अब इन दोनों का डिफरेंस कीजिए, इन दोनों का डिफरेंस लीजिए, तो log K two dash upon K two minus log K one dash upon K one. पहले इसको सोल्व कर लीजिए। लेफ्ट हैंड साइड का हम लोग डिफरेंस ले रहे हैं, तो जब डिफरेंस लेंगे तो बोलिए क्या आएगा, डिफरेंस लेने के बाद क्या हो जाएगा, के वन ऊपर में और के वन डैश नीचे में, के वन ऊपर में चला गया और के वन डैश नीचे में आ गया, इक्वल टू। अब आगे बढ़े हम लोग, राइट हैंड साइड का डिफरेंस लेंगे तो ये one upon three hundred minus one by T two common है, two point three zero three R भी कॉमन है, क्या आ जाएगा E two minus E one. तो राइट हैंड साइड में हम लोग का आएगा E two minus E one divided by two point three zero three R, one upon three hundred minus one upon T two. ये हम लोग का क्या हो गया, राइट हैंड साइड हो गया। अब इसको सोल्व किया जाए तो यहां से देखिए K one by K two, यहां पर अभी भी बोर्ड पर लिखा हुआ है K one by K two कितने के बराबर है, तो फोर के बराबर है, और K two dash upon K one dash, तो यहां से देखिए K two dash upon K one dash कितना आएगा, वन बाई टू, टू कहाँ चला जाएगा, नीचे में। तो फिर से रिपीट कर लेते हैं, कोई मिस्टेक नहीं। K one by K two ये रेशियो कितना, तो four, K one dash upon K two कितना, टू, तो यहाँ पर K two dash upon K one dash है, तो K two dash upon K one कितना आ जाएगा, वन बाई टू, तो ये लॉग फोर बाई टू। और E two minus E one, तो ई टू हम लोग का था twenty eight point three one four और ई वन था हम लोग का ट्वेंटी किलो जूल में था। इसका डिफरेंस कीजिए, डिफरेंस, तो डिफरेंस कितना आएगा एट पॉइंट थ्री वन फोर, ये डिफरेंस आया eight point three one four kilo joule में, इसको जूल में कन्वर्ट कर दे तो कितना आ जाएगा thousand divided by two point three zero three into R, R बराबर एट पॉइंट थ्री वन फोर, ये one upon three hundred minus one by T two. अब हम लोग सोल्व करते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में याद कीजिए लॉग टू बराबर कितना आ जाएगा, तो पॉइंट थ्री आ जाएगा, eight point three one four, eight point three one four cancel out, left hand side में आ जाएगा हम लोग का पॉइंट थ्री। अब मुझे इतना कॉन्फिडेंस हो गया है कि इसको सोल्व कर कर आप लोग क्या निकाल सकते हैं, टी टू। तो ये सोल्व करने के बाद जो टी टू आएगा वो आंसर मैं आपको दे रहा हूँ।
तो ये सोल्व करने के बाद आराम से अब सोल्व किया जा सकता है। ये आ जाएगा लॉग टू, लॉग टू कितने के बराबर, पॉइंट थ्री के बराबर। इसको सोल्व कीजिए, सोल्व करने पर जो टी टू का अप्रोक्स आंसर आएगा कितना, थ्री एटी केल्विन। तो इस क्वेश्चन को समझने के बाद दोबारा आप अगर पहले से नहीं बना है, ये क्वेश्चन नहीं बना था तो दोबारा अपने से बनाइएगा। अब हम लोग, अ, एक्टिवेशन एनर्जी से रिलेटेड नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पर आ रहे हैं। जब हम लोग फर्स्ट ऑर्डर पैरेलल रिएक्शन पढ़ रहे थे तो हम लोग का एक फॉर्मूला वहां पर छूटा हुआ था। वो जो फॉर्मूला छोड़ा गया था उसके पीछे का रीजन क्या था कि वो जो फॉर्मूला था वो एक्टिवेशन एनर्जी से लिंक था और एक्टिवेशन एनर्जी क्या होता है वो हम लोग पढ़े ही नहीं थे। इसी कारण से फर्स्ट ऑर्डर पैरेलल रिएक्शन के टाइम पर वो फॉर्मूला नहीं दिया गया था। लेकिन अब हम लोग एक्टिवेशन एनर्जी पढ़ चुके हैं तो उस फॉर्मूला को समझ सकते हैं। तो हेडिंग पर ध्यान दीजिए, for a first order parallel reaction. तो एन वन ए से एन टू बी और एन थ्री सी बन रहा है, दोनों रिएक्शन फर्स्ट ऑर्डर के हैं। ए से बी का जो फॉर्मेशन हो रहा है उसका रेट कांस्टेंट के वन और एक्टिवेशन एनर्जी है ई वन, और ए से सी का जो फॉर्मेशन हो रहा है वो रेट कांस्टेंट के टू और एक्टिवेशन एनर्जी ई टू। यहाँ हम लोग को मीन एक्टिवेशन एनर्जी या एवरेज एक्टिवेशन एनर्जी निकालना है, तो ई एवरेज या मीन एक्टिवेशन एनर्जी, मीन या एवरेज एक्टिवेशन एनर्जी, मीन या एवरेज एक्टिवेशन एनर्जी। तो मीन या एवरेज एक्टिवेशन एनर्जी हम लोग कैसे निकालते हैं उसका एक्सप्रेशन यहाँ पर दिया जा रहा है कि कैसे निकालना है। तो ये K one E one plus K two E two divided by K one plus K two, ये हम लोग कहा गया मीन एक्टिवेशन एनर्जी या एवरेज एक्टिवेशन एनर्जी। हाँ, ये कैसे निकालते हैं ये आप लोग के लिए क्वेश्चन है। ये समझिए कि क्वेश्चन का ही हमें कंक्लूजन याद रखना है। ये एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम मैंने यहाँ पर दिया और उस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम का आंसर दे दे रहा हूँ, ये आप लोग को प्रूफ करना है। पहले वाले पाथ का rate constant K one, activation energy E one, second path का rate constant K two, activation energy two. तो मीन या एवरेज या ओवरऑल एक्टिवेशन एनर्जी कितने के बराबर, तो K one E one plus K two E two divided by K one plus K two. ये ई एवरेज, इसको हम लोग ओवरऑल एक्टिवेशन एनर्जी भी कहते हैं। तो ये E average overall activation energy, overall activation energy वो फॉर्मूला कैसे आया है तो वो आप लोग को डिराइव करना है। लेकिन अगर डिराइव नहीं भी होता है तो कोई बात नहीं, इस फॉर्मूला को बिल्कुल कंठस्थ रखकर, कंठस्थ रखिए, ये कई जगह न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में यूज में आएगा।